दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए और पास में लगे बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हमारे आने वाले अगली वीडियो आप मिसना कर चगे तो चलिए वीडियो बहुत बड़े स्तर पर बनाए जा रहे हैं अगर आज के एडवांस हतियारों की तुलना पुराने वर्ल्ड वार के समय के हतियारों से की जाए तो आज हम जो तकनिक इस्तेमाल कर रहे हैं वहां बहुत शांदार है अब यह ऐसा समय है जब रोबोट इंसान के लिए जंग म अगर कम शब्दों में कहे तो डोगो एक कमपेक्ट पावर हाउस जो किसी भी मुश्किल गड़ी में मदद कर साबित होता है इस रोबोट में 6 कैमरे लगे हुए हैं जिसे आप चारों और नजर रख सकते हैं और कहीं भी गुस्पैट कर सकते हैं इसे एक रिमोट से कंट्र प्रोल किया जाता है इस चोटे से रोबोट के अंदर गलोक 26 पिस्तोल भी है और यहां गन 16 राउंड फाइर कर सकती है इस रोबोट में लगे लेजर की मदद से आप बिल्कुल परफेक्ट फाइरिंग कर सकते हैं डोगो दो सेकेंड में 5 राउंड फाइर करता है इस रोब पॉन स्पीकर जिससे दुश्मन के इलाके में उनकी खूफिया बाते सुनी जा सके नंबर 4 गाइड बोट गाइड बोट रोबोट को स्पेशली मार्स मिशन के लिए तयार किया गया है जो किसी भी सता पर 9 मिल पर 3 गंटे की रपतार से चल सकता है यहां तक कि पानी में भी 3 मिल पर 3 गंटे की रपतार से दौड सकता है यहां मिलेटरी का एक ऐसा रोबोट है जिसे निगरानी करने के लिए इस्तिमाल किया जाता है इस रोबोट में पैंडूलम मोशन ड्राइव सिस्टम है जिसे एक बार चार्ज करने के बाद 25 गंटे तक लगातार काम में लाया जा सकता है यहां कई तरह के सेंसर औडियो और जीपेस से लेस है जिसे रिमोट या सैटेलाइट द्वारा कंट्रोल किया जाता है नमबर 3 रोबोट स्टिंग रेज हम उस समय से दूर नहीं जब रोबोट मनुश्य की जगे हमें देखने को मिलेंगी यहां तक कि साइंस ने रोबोटिक स्टिंग रे भी तयार कर ली है और इसके बायो मेकनिजम को आसानी से क्रियेट किया जा सकता है इसे टाइटेनियम और एलिमिनियम के डांचे से तयार किया गया है और इसके पंक सिलिकॉन से बने हुए है इस रोबोट को इस तरह से बनाया गया है कि यह किसी भ अमेरिका में बनाई गए इस रोबोट को किसी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है MQ-1 प्रेडेटर ड्रोन एरक्राफ्ट है जो सबसे ज़्यादा इस्तिमाल में लिया जाने वाला रिमोट पाइलट एरक्राफ्ट है जिसे युएस तूर्की इटलियन और मुरोको एर फोर्सेस में पिछले 20 सालों से इस्तिमाल किया जा रहा है इस एरक्राफ्ट में AGM-114C Hellfire Anti-Tank Missile लोड है यह एरक्राफ्ट रिमोट कंट्रोल है जिसे मिलिटरी बेस से कंट्रोल किया जाता है और यह दुश्मन के इलाकों पर हमला करने के लिए हमेशा तयार रहता है नमबर वन रोबो बीज हावर्ड युनिवरसिटी में रोबोट मदुमक्षियों को तयार किया गया है इस एक मदुमक्षि का वजन 80 मिलिग्राम है और इस मदुमक्षि के लिए बनाए गए पंक एक इंच के हैं जो मनुश्य द्वारा किसी रोबोट के लिए बनाए गई अभी तक के सबसे चोटे पंक है यहाँ पंक एक सेकेंड में 120 बार फटबडाते हैं और इसकी मुवमेंट को भी रिमोट से कंट्रोल किया जा सकता है इस रोबोट को खोजबीन बचाव और गुस्पेट के लिए तयार किया गया है लेकिन अभी इस रोबोट पर काम चल रहा है जिससे रोबोट को मिलने वाली पावर सप्लाई को बिना किसी एक्ष्रा बैटरी के चलाया जा सके अगर इस मुश्किल का हल निकलता है तो इन्हें बहुत से कुफिया मिशन के लिए इस्तिमाल किया जा सकेगा दोस्तो ये थे वो पांच न्यू टेक्नोलोजी वाले रोबोट आपको इन रोबोट में से कौन सा रोबोट अच्छा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताए और दोस्तो अभी तक आपने हमाने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए ।